सोचने से कहाँ मिलता है तमन्नाओं का शहर, सोचने से कहाँ मिलता है तमन्नाओं का शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए। उठो तो ऐसा कि फख्र हो बुलंदी को, उठो तो ऐसा कि फख्र हो बुलंदी को, झुको तो ऐसा झुको कि बंदगी भी नाज करे। नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Study पर। अगर सपना है भारतीय सेना में जाने का तो यह सेशन वाकई में आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस सेशन के अंदर दोस्तों हम आपको आगामी आर्मी एग्जाम में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण सामान्य विज्ञान के प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके indain army exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। इसके अंदर दोस्तों जो आपका भाग ब पूछा जाता है सामान्य विज्ञान, पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन दो नंबर का रहता है। इस तेईस नंबर के मैटर पे दोस्तों हम आज डिस्कस करेंगे, जो कि आपके indain army exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। एक बार पुनः सभी को जय हिंद, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जिसने लाइक कर दिया है उसको दिल से धन्यवाद। ज़्यादा बातें ना करते दोस्तों हम फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। और आप सभी को बता दें कि अर्ली मॉर्निंग सैटरडे है, ठीक है ना। सैटरडे को हमारी क्लास नहीं होती है क्योंकि संडे को आपका मॉडल टेस्ट पेपर लिया जाता है, इसलिए वो टेस्ट पेपर सैटरडे को आपका तैयार किया जाएगा, संडे को उसको टाइप किया जाएगा और संडे शाम को है ये आपका मॉडल टेस्ट पेपर लिया जाएगा, ठीक है। इसलिए सैटरडे को हमारी क्लास नहीं होगी, इसका आपको विशेषकर ध्यान रखना है। छुट्टी रहती है, आपको तैयारी करनी है मॉडल टेस्ट पेपर की, फिर आपको उसी जोश और जुनून के साथ उसके अंदर आप कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाते हो ये आपको अपना स्कोर हमें बताना होगा। ज़्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों हम फाइनली अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान से सुनिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि दूध में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है। बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है। बिल्कुल दोस्तों indain army according एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट में आपको दे रखा है casein, option B lactose, option C curcumin, option D lycopene. सोच समझ के राइट और सटीक आंसर देना है दोस्तों। बिल्कुल इसके अंदर जो ऑप्शन बी बता रहे हैं लैक्टोज, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं। आप अपना कंपटीशन चेक कर सकते हो। दूध में पाई जाने वाली शर्करा दोस्तों लैक्टोज है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से पूछे, ध्यान से सुनिए कि दूध का सफेद रंग किस प्रोटीन के कारण होता है, तो दोस्तों दूध का जो सफेद रंग है ये दोस्तों कैसिन प्रोटीन के कारण होता है। जिसको नहीं आता है नोट कर लेना ईमानदारी से। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि हल्दी का पीला रंग किसके कारण होता है, तो दोस्तों हल्दी का पीला रंग है ये दोस्तों कुरकुमिन के कारण होता है। और दोस्तों टमाटर का लाल रंग है ये दोस्तों लाइकोपिन के कारण होता है, ध्यान रखना भाई। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध हो जाता है। आप बताइए कि बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास है यह किसकी कमी से दोस्तों अवरुद्ध हो जाता है, ये आपको बताना है।
बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है। ऑप्शन में आपको दे रखा है प्रोटीन की कमी से, थायरोक्सिन की कमी से, इंसुलिन की कमी से या लोहे की कमी से। ये बताइए दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसके अंदर जो ऑप्शन है बी बता रहे थायरोक्सिन की कमी से, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं दोस्तों। थायरोक्सिन की कमी से दोस्तों बच्चों का जो मानसिक और शारीरिक विकास है ये दोस्तों अवरुद्ध हो जाता है। आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि बच्चों में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो दोस्तों बच्चों में प्रोटीन की कमी से दोस्तों क्वाशियोरकर रोग होता है, नोट कर लेना। दोस्तों इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है और लोहे की कमी से दोस्तों एनीमिया या अरक्तता रोग होता है। बहुत से indain army के एग्जामों में बार बार पूछा गया क्वेश्चन है कि एनीमिया या अरक्तता किसकी कमी से होता है, तो दोस्तों ये लोहे की कमी से होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है, ये बताइए 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, 2.37 किलोमीटर पर सेकंड या 42 किलोमीटर पर सेकंड या 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये बताइए गुरुत्वीय त्वरण का आपको मान बताना है, सोच समझ के राइट और सटीक आंसर देना है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए। बिल्कुल इसके अंदर जो ऑप्शन डी बता रहे हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं दोस्तों। गुरुत्वीय त्वरण का मान है ये दोस्तों 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है, तो दोस्तों पृथ्वी का पलायन वेग है ये दोस्तों 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। ध्यान रखना आपके एग्जाम में डिफिकल्ट क्वेश्चन बन सकता है कि चंद्रमा का पलायन वेग कितना होता है, तो दोस्तों चंद्रमा का पलायन वेग है ये दोस्तों 2.37 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। और आपके एग्जाम में डिफिकल्ट क्वेश्चन बन सकता है कि सूर्य का पलायन वेग कितना होता है, तो दोस्तों सूर्य का पलायन वेग है ये दोस्तों 42 किलोमीटर पर सेकंड होता है। जितने भी अदर फैक्ट बोले हैं ईमानदारी से नोट करना साथ साथ में मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा और डेफिनेटली कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है कि रेक्टिफायर का प्रयोग होता है, यह बताइए दोस्तों एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है या उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में एवं निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, या फिर इन दोनों का प्रयोग किया जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। सोच समझ के अपना दिमाग लगा के आपको राइट आंसर देना है, ऐसे आपको तुक्का नहीं लगाना है मेरे दोस्त। रेक्टिफायर का प्रयोग बिल्कुल इसके अंदर जो ऑप्शन ए बता रहे एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि ट्रांसफार्मर का कार्य है, तो दोस्तों साइड में नोट कर लेना, ट्रांसफार्मर का कार्य है दोस्तों उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में एवं निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करना, ये दोस्तों ट्रांसफार्मर का कार्य होता है। जिसको नहीं पता है नोट कर लेना मेरे दोस्त, ये स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि ग्लूकोमा व ट्रेकोमा बीमारी किससे संबंधित है, ये बताइए।
गले से, आंख से, फंग से या एड्स से, ये बताइए। ग्लूकोमा या ट्रेकोमा, इन दोनों में से एक नाम है, ये एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। अगर क्वेश्चन आता है कि ट्रेकोमा बीमारी किन से संबंधित है, इस प्रकार आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। इसके अंदर जो ऑप्शन बी बता रहे हैं आंख से, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं। ध्यान रखना दोस्तों, आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि डिप्थीरिया से हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो दोस्तों डिप्थीरिया से है ये गला प्रभावित होता है। और दोस्तों एथलीट फुट से फंगस है ये दोस्तों भी संबंधित है, ठीक है। एथलेटिक्स फुट से दोस्तों फंगस से संबंधित है। और दोस्तों एड्स है ये एच I we से संबंधित है, नोट कर लेना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। Next question very important question है भाई, आपके एग्जाम के लिए डेफिनेटली पूछे जाने की संभावना है। क्वेश्चन कहता है कि धोने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है, ये आपको बताना है। Sodium bicarbonate, sodium carbonate, sodium hydroxide या नाइट्रिक ऑक्साइड, ये बताइए दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, धोने के सोडे का रासायनिक नाम बताइए। इसके अंदर जो ऑप्शन बी बता रहे हैं सोडियम कार्बोनेट, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं दोस्तों। सोडियम कार्बोनेट है ये दोस्तों धोवन के सोडे का रासायनिक नाम है। एक बार आपको नहीं पता है तो आप इसका मैं यहाँ पर रासायनिक सूत्र लिख देता हूँ, वो भी आप नोट कर लीजिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि धावन के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों धोवन के सोडे का रासायनिक सूत्र है ये दोस्तों N A two C O three होता है, जिसको नहीं पता है नोट कर लेना। आपके एग्जाम में दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि खाने का सोडा या मीठा सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है, तब दोस्तों आपको सोडियम बाइकार्बोनेट करके आना है। लेकिन आपके एग्जाम में दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बनता है भाई, ध्यान रखना, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तब दोस्तों आपको फटाक से करके आना है कि N A H, N A H C O three, ये दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट के रासायनिक सूत्र होता है। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन ऐसे बनता है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है, तब दोस्तों आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड करके आना है। कास्टिक सोडा का अगर रासायनिक सूत्र की बात करें तो दोस्तों कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र होता है एन ए ओ एच, ठीक है, जिसको नहीं पता है नोट कर लेना भाई। आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि लाफिंग गैस या हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या होता है, तो दोस्तों उसका रासायनिक नाम है लाफिंग गैस का नाइट्रिक ऑक्साइड होता है। अगर इसके हम रासायनिक सूत्र की बात करें तो दोस्तों सूत्र आप सभी को आता है कि एन टू ओ होता है भाई, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना भाई, ठीक है, जिसको नहीं पता है। बढ़ते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ध्यान से सुनिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा कौन सा है, ये बताइए। बुध, सेंटोरस, प्रोक्सिमा सेंचुरी या बृहस्पति, ये बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट तारा आपको बताना है। इसके अंदर जो ऑप्शन ओनली सी बता रहे हैं प्रोक्सिमा सेंचुरी, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है, तब दोस्तों आपको सेंटोरस करके आना है। और दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है या सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है, तब दोस्तों आपको बुध करके आना है। ठीक है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो दोस्तों सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, जुपिटर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि उड़ते हुए विमान की ऊंचाई नापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं। ऑप्शन ए में आपको दे रखा है दूरबीन, option B altimeter, option C barometer, option D calorimeter. सोच समझ के राइट और सटीक आंसर देना है। उड़ते हुए वायुयान के दोस्तों ऊंचाई नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। बिल्कुल इसके अंदर जो ऑप्शन बी बता रहे हैं अल्टीमीटर, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे हैं दोस्तों। अल्टीमीटर का प्रयोग है ये दोस्तों उड़ते हुए विमानों की ऊंचाई नापने में इसका प्रयोग किया जाता है। फिर आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दूर स्थित वस्तुओं को देखने में किसका प्रयोग किया जाता है, तब दोस्तों आपको दूरबीन करके आना है। दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों वायुमंडलीय दाब है ये बैरोमीटर से मापा जाता है। आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि उष्मा की मात्रा ज्ञात करने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों उष्मा की मात्रा ज्ञात करने में दोस्तों कैलोरीमीटर का प्रयोग किया जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों विटामिन से संबंधित है और आप सभी को हम बार बार बता रहे हैं कि विटामिन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। क्वेश्चन कहता है कि रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन कौन सा है, vitamin D, vitamin E, vitamin K या विटामिन ए। ये बताइए दोस्तों, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों। रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन, इसके अंदर जो ऑप्शन सी बता रहे हैं विटामिन के, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे हैं दोस्तों। विटामिन के है ये दोस्तों रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि सूर्य से हमें कौन सा विटामिन प्राप्त होता है या हड्डियों से कौन सा विटामिन संबंधित है, तब दोस्तों आपको विटामिन डी करके आना है। यह हमें सूर्य से प्राप्त होता है, एकमात्र ऐसा विटामिन जो हमारे शरीर में त्वचा के नीचे बनता है और ये दोस्तों हड्डियों से संबंधित है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि नपुंसकता या बांझपनता किस विटामिन की कमी से होता है, तो दोस्तों विटामिन ए की कमी से दोस्तों नपुंसकता या बांझपनता होता है। इसे दोस्तों सौंदर्य का विटामिन भी कहा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। और दोस्तों रात का अंधत्व है ये विटामिन ए की कमी से होता है दोस्तों, ठीक है। यह सर्वाधिक गाजर के अंदर पाया जाता है, ये भी आप ध्यान रखना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव में कितने आवश्यक एमिनो एसिड पाए जाते हैं? indain army exam में पूछा गया क्वेश्चन है, मानव में कितने आवश्यक एमिनो एसिड पाए जाते हैं, यह बताइए दोस्तों। बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है, सोच समझ के राइट और सटीक आंसर आपको देना है। इसके अंदर जो ऑप्शन ए बता रहे हैं बीस, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे हैं दोस्तों।
मानव में 20 प्रकार के दोस्तों एमिनो एसिड है, ये दोस्तों पाए जाते हैं। फिर दोस्तों आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और जो तेईस फरवरी को एग्जाम हुआ था उसके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और आप सभी को भी आता है। क्वेश्चन ऐसे बनता है कि मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो आप सभी को पता है कि फोर्टी सिक्स छियालीस होते हैं। लेकिन आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि मच्छर में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो मच्छर में दोस्तों छः गुणसूत्र होते हैं और टमाटर के अंदर है ये दोस्तों चौबीस गुणसूत्र होते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गठिया की बीमारी किससे संबंधित है? तेईस फरवरी दो हज़ार बीस को indain army exam में पूछा गया क्वेश्चन है। गठिया की बीमारी किससे संबंधित है? यकृत, आंत, गला या जोड़ों से? यह बताइए दोस्तों, क्वेश्चन वाकई में बहुत ही अच्छा है। बिल्कुल इसके अंदर जो ऑप्शन डी बता रहे जोड़ों से, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे। कभी कभार दोस्तों ये क्वेश्चन इस तरह से आता है कि अर्थराइटिस की बीमारी किससे संबंधित है, तो दोस्तों वो भी जोड़ों की सूजन से है। देखिए क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए लैंग्वेज चेंज की जाती है, बाकी आंसर है वो वही रहता है मेरे दोस्त। आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि पीलिया से हमारे शरीर में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो दोस्तों पीलिया से यकृत है ये दोस्तों प्रभावित होता है, टाइफाइड से आंत होता है और अभी हमने आपको बताया डिप्थीरिया से दोस्तों गला होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निकल का रासायनिक यहाँ पर सिंबल आपको करना है भाई, ठीक है। निकल का रासायनिक सिंबल क्या होता है ये आपको बताना है दोस्तों। वाकई में क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, इसका आपको सिंबल बताना है निकल का रासायनिक सिंबल क्या होता है, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए रासायनिक सिंबल भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है मेरे दोस्त। इसके अंदर जो ऑप्शन ए बता रहे एन आई, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे दोस्तों। पोटेशियम का है दोस्तों ये के होता है भाई, ध्यान रखना, ठीक है। टंगस्टन का डब्लू होता है और दोस्तों सोने का है ये दोस्तों ए यू होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, संघ एनालिडा के प्रमुख उदाहरण कौन से है? सोच समझ के राइट और सटीक आंसर देना है, आपको नहीं आता है तो इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि हम इस चारों ऑप्शनों के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। संघ एनिलिडा के प्रमुख उदाहरण कौन से है? जो इसके अंदर ऑप्शन ए बता रहे केंचुआ, जोंग, नेरिस, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर बता रहे हैं। फिर नोट कर लेना मेरे दोस्त, आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि संघ ऑर्थोपोडा के प्रमुख उदाहरण कौन से है, तो दोस्तों संघ ऑर्थोपोडा के उदाहरण है तिलचट्टा, केकड़ा और खटमल। जिसको नहीं पता है नोट कर लेना भाई, संघ ऑर्थोपोडा के है तिलचट्टा, केकड़ा और खटमल। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि संघ मोलस्का, संघ मोलस्का के प्रमुख उदाहरण कौन सा है, तो दोस्तों संघ मोलस्का के है गेंगा और सीपी, जिसको नहीं पता है नोट कर लेना। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि संघ सिलेंट्रेटा के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं, तो दोस्तों संघ सिलेंट्रेटा के उदाहरण है हाइड्रा, मूंगा और जेलीफिश, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना जिसको नहीं पता है तो, क्योंकि ऐसे एडिटेड क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में डिफिकल्ट वाले पूछ लिए जाते हैं, अगर वो आप सही कर देते हो तो मेरिट सूची में आपका नंबर बहुत ही ऊपर चला जाता है मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बॉक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है ये बताइए। C two H five O H, A L two O three, C A C O three या के सी एल, ये बताइए। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। बॉक्साइड का रासायनिक सूत्र ये आपको बताना है।
एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइड होता है। बताइए भाई, इसके अंदर जो ऑप्शन है बे बता रहे ए एल टू ओ थ्री, वो बिल्कुल राइट और सटीक बता रहे दोस्तों। बॉक्साइड का रासायनिक सूत्र है ये ए एल टू ओ थ्री होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना। और आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि एथेनॉल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो दोस्तों एथेनॉल का रासायनिक सूत्र C two H five O H होता है, जिसको नहीं पता है नोट कर लेना। और आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या है, तो दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है ये दोस्तों सी ए सी ओ थ्री है। ध्यान रखना, अंडे का बाहरी कवच है ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है भाई, ठीक है। अंडे का बाहरी कवच कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, इसका रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री होता है। और दोस्तों पोटेशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र के सी एल होता है, जिसको नहीं पता है नोट कर लेना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि उत्प्लावकता का सिद्धांत किसने दिया था? न्यूटन, आइंस्टीन, आर्किमिडीज या अरस्तु। ये बताइए उत्प्लावकता का सिद्धांत किसने दिया? इसके अंदर जो ऑप्शन सी बता रहे हैं आर्किमिडीज, वो बिल्कुल राइट और सटीक आंसर दे रहे हैं दोस्तों। उत्प्लावकता का सिद्धांत है ये आर्किमिडीज ने दिया था। गुरुत्वाकर्षण का दोस्तों सिद्धांत है, गुरुत्वाकर्षण का नियम है ये दोस्तों न्यूटन ने दिया था। सापेक्षता का सिद्धांत दोस्तों आइंस्टीन ने दिया था। और दोस्तों जीव विज्ञान के जनक अरस्तु को कहा जाता है। अब आप बताइए दोस्तों इस पंद्रह में से आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो? अगर आप ट्वेल्व प्लस के सही आंसर और राइट आंसर दे रहे हो तो मान के चलिए दोस्तों आपका indain army एग्जाम में जीएस का क्वेश्चन है ये इस बार गलत नहीं होगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। चैनल पे नया है चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को कहिए कि संडे को आपका शाम को नौ बजे मॉडल टेस्ट पेपर होगा पूरे पचास क्वेश्चनों का, जिसके अंदर आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो ये आपको जरूर बताना है। बाकी इसी जोश और जुनून के साथ आप तैयारी कीजिए। आपका जो सपना है भारतीय सेना में जाने का ये दोस्तों बहुत ही जल्द पूरा होगा। हम भी ईश्वर से कामना करेंगे कि आपका सपना इसी भर्ती में पूरा हो, क्योंकि बार बार indain army का फिजिकल मेडिकल क्लियर नहीं हो पाता मेरे दोस्त, ठीक है। मिलते हैं आप सभी को वापस संडे नाइट नौ P M model test paper के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। खुश रहिए, मस्त रहिए, भारत माता की जय।